Happy Hours में आज कड़वा karela होने वाला है मीठा, वो कैसे वो आपको आगे रेसिपी पे पता चलेगा। तो अगर आपके घर में karela देखने के बाद सबके मुंह टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं ना, तो आज यकीन मानिए इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद बच्चे भी आपसे karele ki sabhi मांग मांग के खाएंगे। So hey guys, welcome back to my channel Happy Hours. तो कैसे हैं आप लोग? तो Happy Hours में आज मैं आपके लेके आई हूँ कड़वे karele की टेस्टी सब्जी। यकीन मानिए एक बार मेरे तरीके से ये karele ki sabhi आप बना के देखिए, आपके घर का बच्चा बच्चा इसको बहुत पसंद करेगा और कड़वा होने का तो सवाल ही नहीं होता। ये रेसिपी जो है ये मेरी दादी की रेसिपी है जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और मेरी दादी की रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब और इन्जॉय करिए बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ को। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने करेले ले लिए हैं जो कि आधा किलो है, मीठे करेले। <laughs> मजाक कर रही हूँ, कोई karela मीठा नहीं होता है। तो मैंने यहाँ पे आधा किलो karela लिया है जिसको मैं इस तरह से देखिए पीलर की मदद से पील कर रही हूँ। जो ऊपर वाला पोर्शन है ना, हमको इसको दरदरा वाला जो होता है उसको निकाल देना है। तो सभी को इस तरह से जैसे मैं कर रही हूँ ना, बहुत ज़्यादा नहीं ग्रेट करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं घिसेंगे उसको, हल्का हल्का पोर्शन हमको उसका हटाना है। एक तो मेन क्या होता है ना, मुझे थोड़ा सा वो डर्टी लगता है तो उस चीज़ को हटा देना मुझे ज़्यादा बेटर लगता है। आप चाहें तो बिना हटाए भी इसको बना सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने इसको पील कर लिया है। इसको पील कर लेने के बाद हमको क्या करना है, इसके जो आगे पीछे यानी कि पूंछ होती है ऊपर नीचे, इसको कट कर लेंगे। यहाँ से कट करने के बाद सेंटर से हमने इसको कट कर लेना है। और देखिए ये बीच में जो karele का पार्ट है ना, ये हमको बिल्कुल भी नहीं चाहिए, तो हम पीलर की मदद से इसको निकाल देंगे। क्या आपको ये पता है कि पीलर का जो आगे वाला ये जो पोर्शन दिया होता है वो किस लिए दिया है? वो इसीलिए दिया होता है ताकि आप इस तरह की सीड्स वगैरह आप आसानी से निकाल सके। तो देख रहे हैं आप किस किस को ये बात पता थी और नहीं पता थी, मुझे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइएगा। अब एक नाइफ़ की मदद से हमने इसको इस तरह से देखिए टू पार्ट्स में पीसेस कर लेने हैं और छोटे-छोटे पोर्शन में इनको कट करना है। ये देखिए कुछ इतने बड़े पीसेस होने चाहिए, इससे छोटे पीस नहीं करेंगे, इतने ही बड़े पीसेस हमको इसके कट कर लेने हैं। तो सभी को कट कर लेते हैं। अभी मैंने क्या किया है, कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर लिया है लगभग चार बड़े चम्मच, और मैंने करेलों के साइज़ के ही ना यहाँ पे थोड़े से आलू भी कट करे हैं। देखिए इस तरह से आपको आलू को भी पील करके उतने ही बड़े-बड़े साइज़ में कट कर लेना है। अब हम क्या करेंगे, इस ऑयल में हम इनको फ्राई करने वाले हैं। आप चाहें तो इनको शैलो फ्राई कीजिए, चाहे डीप फ्राई कीजिए, चाहे हल्के तेल में फ्राई कीजिए। और आप देख सकते हैं कुछ-कुछ करेले के ना मैंने सीड्स नहीं निकाले हैं क्योंकि वो बहुत सॉफ्ट वाले सीड्स थे, तो क्यों वेस्ट करना है। तो हमने इनको सबको इसमें ऐड कर दिया है। अब हमको क्या करना है, बस इनको एक अच्छा गोल्डन कलर आने तक हमने इसको फ्राई कर लेना है। ऑयल की क्वांटिटी मैंने यहाँ पे चार बड़े चम्मच यूज़ किया है, आप अपने अकॉर्डिंग कम और ज़्यादा कर सकते हैं। बस ध्यान ये रहे कि हमको इनको अच्छा सा थोड़ा फ्राई करना है। तो हाई मीडियम फ्लेम पे ही हम इसको लगातार चलाते हुए फ्राई कर लेंगे।
तो यहाँ देखिए लगभग पाँच मिनट मैंने इनको फ्राई कर लिया है और जो आलू और karela है ना, लगभग 80 परसेंट कुक हो गया है। तो इस तरह से ये बहुत अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे, इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो इसको फटाफट से प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब जो ये हमारा बचा हुआ तेल है, इसको हम सारा यूज़ नहीं करने वाले हैं, थोड़ा सा हेल्थ का भी ध्यान रखना है। तो थोड़ा सा ऑयल मैं इसमें से निकाल लूँगी। और जब आप करेलों को बनाएँगे ना तो उसमें काफ़ी सारा ऑयल है ऑलरेडी, तो हमको ज़्यादा ऑयल नहीं यूज़ करना है। तो यहाँ पे लगभग एक बड़ा चम्मच के करीब ये ऑयल बच गया है और इसी तेल में हम सब्जी को बनाने वाले हैं।
तो इसमें मैं ऐड कर रही हूँ आधा छोटी चम्मच जीरा। जीरे को हम चटकने तक अच्छे से यानी कि फ्राई होने तक पका लेंगे। एक मिनट इसको इस तरह से इसमें ऑयल में भून लेते हैं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको Karele ki sabhi पसंद है या नहीं। अगर कोई आप में से ऐसा है जो karela खाना बिल्कुल भी नहीं पसंद करता तो यकीन मानिए एक रेसिपी आपको ये ट्राई करनी बनती है। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ अदरक लहसुन, जिसको मैंने ग्रेट करके लिया है और लगभग दो छोटे चम्मच यहाँ पे मैंने अदरक और लहसुन को लिया है। आप चाहें तो इसकी क्वांटिटी पेस्ट के अकॉर्डिंग भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप पेस्ट ऐड कर रहे हैं तो एक चम्मच पेस्ट इसमें ऐड कर दीजिए। दो मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करके लिया है। आप चाहें तो इसको ग्राइंडिंग जार में डाल के पीस के इसका पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। मैंने इसको बिल्कुल बारीक बारीक चॉपर में कट किया है और बहुत अच्छा बिल्कुल फाइनली ये कट हो गया है। बस अब हमको प्याज को अच्छे से भून लेना है जब तक ये गोल्डन कलर का नहीं हो जाता। तो प्याज हमारा देखिए अच्छे से भून के तैयार हो गया है। अब हम इसको और ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे और इसमें अब मैं ऐड कर रही हूँ टमाटो। तो इसको भी देखिए मैंने इसी वाले चॉपर में ऐड करके अच्छे से चॉप किया है और बिल्कुल बारीक बारीक हो गया है। आप चाहें तो कद्दूकस करके भी ऐड कीजिए, बहुत अच्छे से वो भी ग्रेवी के लिए यूज़ हो जाता है। टमाटर की क्वांटिटी मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, इससे बहुत अच्छा ग्रेवी बनेगा। और अनियन की क्वांटिटी ना आप बहुत ज़्यादा नहीं ऐड कीजिए, अदरवाइज़ ना जो सब्ज़ी होती है उसमें मिठास आ जाती है। अब इसमें हम ऐड करेंगे थोड़े मसाले, जिसमें मैंने आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है। आधा छोटा चम्मच ही मैं यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ और एक चौथाई चम्मच मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड किया, जिससे कलर बहुत अच्छा आता है। तो और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर और साथ ही साथ इसमें ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच नमक या फिर स्वाद अनुसार। सारे मसालों को ऐड करने के बाद हमको इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस सब्जी को बनाने के लिए आपको कोई भी इधर-उधर के मसाले ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। घर पे रखे सिंपल मसालों के साथ यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्जी आप ये बना के तैयार कर सकते हैं। तो बस जब तक अच्छा ऑयल रिलीज़ नहीं कर देता ये मसाला, तब तक हमने इसको पका लेना है लगभग दो मिनट के लिए।
तो यहाँ जो हमारा मसाला है बहुत अच्छे से पक के तैयार है। साइडों से आप देख सकते हैं छोटा छोटा आपको दिख रहा होगा कि कहीं कहीं पे जो है ऑयल रिलीज़ हो रहा है और मसाला जो है बहुत अच्छे से कुक हो गया है। अब जो हमने करेले और आलू फ्राई करके रखे थे ना, उन सभी को इसमें हम ऐड कर देंगे। तो बहुत अच्छे से अब इसको मिक्स कर लेना है। और मिक्स कर लेने के बाद गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और अब हमने इसको कर देना है कवर। और कवर करने के बाद लगभग पाँच मिनट के लिए हमने इस सब्ज़ी को और पकाना है। बट ध्यान रहे बीच बीच में आपको इसको चलाते रहना है ताकि नीचे लगे नहीं।
तो लगभग पाँच मिनट के लिए मैंने बीच बीच में चलाते हुए इस सब्ज़ी को पका लिया है और बहुत अच्छे से ये कुक हो गई है। देखने में भी देखिए कितना बढ़िया टेस्टी ये देखने में लग रही है। मसाला जो है ना इसका बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है और बिल्कुल कम इंग्रेडिएंट्स के साथ देखा ना आपने, हमने बना के इसको तैयार किया है। और आलू भी देखिए कितना अच्छा सॉफ्टली एकदम गल के तैयार है। अब हम इसको और नहीं पकाने वाले हैं और ये बढ़िया बढ़िया टेस्टी सब्ज़ी हम करने वाले हैं सर्व। तो हमारी ये टेस्टी टेस्टी करेले आलू की सब्ज़ी बनके बिल्कुल तैयार है। आप इसको ज़रूर से एक बार ट्राई कीजिएगा, यकीन मानिए आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मुझे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइएगा कि कैसी बनी है। तो I hope आपको ये आज की रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल पे अगर आप मेरे नए हैं तो जल्दी से कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब और एंजॉय करिए बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ को। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम Happy Hours में नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.